आप यहाँ रख सकते हो और ये गाड़ी अपडेट होती है।
अपडेट होती है मतलब?
अपडेट होती है।
आपको लगता है ऐसा कहीं ना कहीं?
मुझे तो नहीं लगता वैसे।
<laughs> छोड़ हो गई। लेकिन इसमें बड़ा अजीब तरीके का सिस्टम दिया है।
जी।
मतलब जो आप स्टैंड मैं समझाता हूँ जैसे कि stand hello guys welcome to my channel Faiz Drive. Guys हमारे सामने आज खड़ी है tvs की 125 राइडर। ये काफ़ी ज़्यादा सेल हो रही है इंडिया में और इसका जो रीज़न है काफ़ी ज़्यादा सेल होने का वो ऑनर से पूछ लेंगे क्योंकि अपन इसका ownership review करने वाले हैं टोटल। ownership review करने से पहले थोड़ी बहुत स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ। इसमें 124 पॉइंट कुछ सीसी का इंजन आपको मिलता है, जो 11.2 की ही आपको पावर जनरेट करके देता है एचपी की, और 11.2 न्यूटन मीटर का ही टॉर्क आपको जनरेट करके देता है। और इसमें आपको ये लिक्विड कूल्ड नहीं मिलता है, एयर कूल्ड इंजन मिलता है, कूलेंट वाला सिस्टम नहीं आता है। और इसकी जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो आपको मिलती है 10 लीटर की, और 780 mm की इसकी हाइट मिल जाती है। और ग्राउंड क्लियरेंस की अगर अपन बात करें तो इसमें आपको टोटल 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। और इसका जो टोटल कर्व वेट है, टोटल जो कर्व वेट है वो है एक सौ तेईस के जी, वन ट्वेंटी थ्री के जी। तो चलिए मिलते हैं इनके ऑनर से और पूरा ownership experience जानते हैं इस गाड़ी का, क्योंकि उनको लिए हुए इसको काफ़ी टाइम हो गया है। तो चलिए चलते हैं ऑनर के पास। तो गाइस हमारे सामने खड़े हैं राम, जिनकी ये गाड़ी है। तो राम भाई, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे।
Thank you.
आ, अच्छा राम, सबसे पहले ये बताइए कि ये गाड़ी को कितना टाइम हो गया आपको लिए हुए?
जी। ये टाइम हो गया है इसको पाँच महीना हो गया है।
मतलब 2021 में आपने ली थी, तो पाँच महीने हो गए।
जी बिल्कुल ली थी। हम्म।
तो राम, सबसे पहले मुझे आप ये बताइए कि पाँच महीने में ऐसी कोई मेजर दिक्कत आपने फेस करी?
जी। बिल्कुल कोई नहीं कोई दिक्कत नहीं आई।
कोई दिक्कत नहीं आई। अच्छा, जब आप ये गाड़ी लेने गए थे तो आपको ये गाड़ी क्यों पसंद आई?
जी।
इसके अलावा भी आपने दूसरी गाड़ी देखी थी?
देखी थी मैंने अपाचा देखी थी।
कौन सी गाड़ी? अपाचे कौन सी वाली?
अपाचा ये tvs की।
अच्छा, tvs की अपाचे।
टी वी एस अपाचा।
जी जी।
ये वो बड़ा मॉडल था 160 में, पर मुझे ये ज़्यादा बेटर लगी और ये नया मॉडल में था तो ये मुझे बहुत बेहतरीन लगी गाड़ी।
अच्छा, आ, कितने में ली थी आपने गाड़ी उस टाइम?
ये अपन ने ली थी एक लाख सात हज़ार में ली थी।
एक लाख सात हजार।
सात हज़ार।
और जो अपाचे आप देखने गए थे वो कितने प्राइस की थी?
वो एक मतलब डेढ़ लाख की बता रहे थे वो, डेढ़ लाख की बता रहे
डेढ़ लाख की। तो प्राइस की वजह से आपने ये ली या फिर आपको ये ज़्यादा अच्छी?
नहीं नहीं, मुझे वो क्या, ये थोड़ा बेहतर बेहतर लगी है।
मतलब प्राइस की कोई दिक्कत नहीं, ये ये ज़्यादा बेहतर थी।
प्राइस की दिक्कत नहीं थी, ये ज़्यादा बेहतर थी।
तो पाँच छः महीने में इसका आपका एक्सपीरियंस चलाने में कैसा रहा? मतलब चलाने में कैसी लगी?
बहुत बेहतर है ये गाड़ी, पानी की तरह चलती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में।
अच्छा अच्छा, एवरेज क्या देती है ये?
एवरेज भी बढ़िया है इसका, साठ का साठ का एवरेज देती है, निकाल के देती है।
साठ का एवरेज निकाल के दे रही है। अच्छा, साठ का एवरेज हाईवे पे देती है या फिर आप सिटी विटी में चलाते हैं?
आप कहीं पे भी चला लो, साठ का कम कर नहीं देती है मेरे से।
साठ से कम का एवरेज नहीं देती है। अच्छा
आपको मैं बता देता हूँ, चार्जर भी मिल जाता है बाइक में, फ़ोन चार्ज करने के लिए ये ये इसमें अपने ये अपने को लगवाना पड़ता है।
बताओ। तो ये लगवाना पड़ता है? अच्छा ये इनबिल्ट नहीं आता, आपको बाहर से लगवाना पड़ेगा।
हाँ बाहर से लगवाना पड़ता है।
तो ये कंपनी से मिल जाता है या फिर कहीं भी बाहर से?
कंपनी से मिल जाता है पर वो तीन सौ रुपये का लगा के देते हैं अलग से।
अच्छा तो आपने लगवाया नहीं अभी?
आप अपन ने नहीं लगवाया।
अच्छा और दूसरी चीज़?
इसमें ये जैसा अपने को कोई सामान रखना हो डिग्गी भी इसमें ये। आप जैसे ओपन हो जाती है जैसे आपको मोबाइल रखना है बारिश में कोई दिक्कत।
अच्छा डिग्गी यहाँ से ओपन हो जाती है इसकी, है ना? जी। तो यहाँ रख सकते हैं अपन।
हाँ आप यहाँ रख सकते हो और ये गाड़ी अपडेट होती है।
अपडेट होती है मतलब?
अपडेट होती है गाड़ी जैसे सर्विसिंग करवाते हैं ना जब इसको अपडेट करवाना पड़ता है।
सॉफ्टवेयर अपडेट करवाना पड़ता है इसमें।
अपडेट हाँ।
तो सॉफ्टवेयर अपडेट का सिस्टम भी आता है इसमें।
सब हाँ। ये गाड़ी एवरेज भी बताती है।
अच्छा इसके टीएफटी स्क्रीन पे एवरेज वगैरह सब, इसके टीएफटी स्क्रीन में आ, मतलब सेट करने का ऑप्शन कहाँ से दिया है?
ये इधर से दिया है।
यहाँ से अपन सेट कर सकते हैं।
हाँ ये।
तो ये क्या क्या शो करती है?
ये एवरेज बताती है और पेट्रोल कितना इतनी गाड़ी चल सकती है इसमें।
जी। अच्छा ये भी बताती है कि कितनी गाड़ी चल सकती है।
हाँ कर चल सकती है गाड़ी इतना पेट्रोल है गाड़ी में।
अभी 895 किलोमीटर? क्या बात कर रहे हैं यार, इसका माइलेज तो वाकई में काफ़ी अच्छा है।
और ये
अच्छा रेंज वगैरह सब यहीं बता दे।
रेंज सब बताती है ये।
अच्छा ये इसमें जो इको लिखा हुआ है, ये क्या है?
जी ये जैसे अपने को गाड़ी चलानी है जैसे अपन ये दबा देंगे ना तो गाड़ी की स्पीड तेज़ हो जाएगी।
जी। अच्छा मोड है ये।
मोड है ये।
एक इको मोड दे रखा है और एक पावर मोड दे रखा है।
पावर दे रखा है।
तो इको मोड पे जब आप गाड़ी चलाते हैं तो थोड़ा परफॉर्मेंस आपका कम हो जाता होगा।
कम हो जाता है और जैसे अपन इससे चलाते हैं तो साउंड भी अलग हो जाता है पावर भी बढ़ जाता है।
पावर और पावर भी बढ़ जाता है। एक बार अपन चालू करके चेक करते हैं। एक काम करिए, इको मोड पे इसको आप करिए। अब इको मोड पे चालू करिए आप।
जी।
ऑन हो गई। हाँ अब थोड़ा सा इको मोड पे एक्सेलरेट करिए, साउंड सुनाइए।
अब पावर पे
अब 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 इसको आप पावर मोड पे करिए। वीडियो में बंद कर दीजिए इसको। वीडियो में राम भाई शायद इतने अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं हल्का सा साउंड में फ़र्क लगा। जब इको पे थी, पावर पे थी, तो साउंड में थोड़ा डिफरेंस, हाँ, और चलाते में ज़्यादा फ़र्क आता होगा।
साउंड चेंज हुआ थोड़ा। फ़र्क आता है।
अच्छा, दूसरी बात ये, जैसे आप मान लो इको में इसको चला रहे हो तो चलाते चलाते अपन स्विच कर सकते हैं पावर मोड पे।
बिल्कुल कर सकते हैं।
तो जब आप चलाते चलाते पावर मोड पे जाते होगे तो एकदम पिकअप पकड़ती है, चलाते चलाते फील होता है उसमें?
हाँ पकड़ती है ना गाड़ी। होता है ना फील मतलब फ्री हो जाती है गाड़ी पूरी।
अच्छा, फ्री हो जाती है।
फ्री हो जाती है।
अच्छा, लेकिन पावर मोड पे एवरेज कम देती होगी ना शायद?
हाँ फिर वो पेट्रोल ज़्यादा पीती है।
हाँ, मतलब पावर ज़्यादा मिलता होगा आपको।
पावर ज़्यादा मिलता है हाँ।
तो पावर मोड पे क्या एवरेज मिल जाता है आपको?
तो ये तो अभी इस पर चलाया नहीं मैंने।
ज़्यादा चलाया नहीं है आपने।
चलाया नहीं मैंने अभी इस पर इस पर इको पे चलाया मैंने, इस पर एवरेज बहुत प्यारा देती है।
आप इको पे, इको पे अच्छा मिलता है।
मतलब एवरेज गड़बड़ नहीं करती बाइक।
अच्छा, एवरेज गड़बड़ नहीं करती है।
गड़बड़ नहीं।
आ, अच्छा राम भाई, एक चीज़ मैं थोड़ी सी नोटिस कर रहा हूँ, जैसे इसका जो ये टैंक है, तो ये टैंक काफ़ी अच्छा लग रहा है, वैसे ग्लॉसी सा कलर ब्लैक अच्छा लग रहा है, लेकिन ये जो इसमें प्लास्टिक वाला वर्क है, अगर जैसे यहाँ तक भी ये दे देते ना और बाकी पूरा इसको टैंक कर देते तो शायद ज़्यादा अच्छा लगता, ज़्यादा बेटर होती है ना।
जी। जी बिल्कुल। जी। हाँ वो जी। तो ज़्यादा बेटर होती है। जी जी जी।
मतलब ये पूरा इन्होंने प्लास्टिक दे दिया। और दूसरी बात, जहाँ तक मैंने एक्सपीरियंस किया है, क्वालिटी इसकी थोड़ी सी कम है बाकी बाइक के मुकाबले।
प्लास्टिक दे दिया। कम है इस।
अब आपको लगता है ऐसा कहीं ना कहीं?
मुझे तो नहीं लगता वैसे।
<laughs> छोड़ हो गई। यहाँ आपको नहीं लगता मतलब ऐसा कि क्वालिटी है।
मुझे नहीं लगता।
लेकिन क्या है कि थोड़ा सा आप यहाँ पे देखेंगे ना ये ये जो प्लास्टिक फाइबर वगैरह हाँ मतलब फाइबर थोड़ा सा हल्का यूज़ हुआ कहीं ना कहीं, इसलिए मैंने बोला मतलब मैं आपकी गाड़ी की बुराई नहीं कर रहा हूँ मतलब एक जनरल तौर पे आपको एक बात बता रहा हूँ।
हाँ ये प्लास्टिक ज़्यादा है इसमें थोड़ा। फाइबर हल्का है ये। जी जी।
ओवरऑल गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी अच्छी है और लुक्स के मामले में काफ़ी अच्छी लगती है गाड़ी।
नहीं है नहीं। जी।
अब मुझे आप ये बताइए, सबसे अच्छा आपको इस गाड़ी में क्या लगता है?
इसकी ड्राइव एक नंबर अच्छी लगती है।
ड्राइव क्वालिटी आपको बहुत अच्छी लगती है मतलब कंफर्ट है।
ड्राइव क्वालिटी कम।
तो ये मैक्सी अच्छा मैक्सिमम स्पीड कहाँ तक चली जाती है गाड़ी?
इसमें जैसे थकान भी नहीं होती ज़्यादा। वन एट्टी एट एट
180 188 तो 188 पे ले गए आप इसे कभी?
ले गए तो नहीं है अभी।
<laughs> लेके नहीं गए।
अभी मतलब सौ पे तक ले गए।
नहीं नहीं तो आप लेके भी मत जाना, सेफ़ ड्राइव करना, मतलब 188 तक चली जाती है ये।
चली जाती है।
तो आप मैक्सिमम आपने कितना चलाया इसे?
इसे मैंने सौ तक चलाया है।
सौ तक चलाया तो सौ में कहीं ऐसा वाइब्रेशन वगैरह फील तो नहीं?
कुछ भी नहीं हुआ, बिल्कुल पानी की तरह चलती है बाइक।
पानी की तरह चलती है। और सीटिंग कंफर्ट की अगर बात करें अपन तो सीटिंग में कैसा कंफर्ट लगता है आपको? ऐसा थकान टाइप तो नहीं लगता?
अच्छा लग, नहीं, बिल्कुल नहीं होता थकान।
बिल्कुल थकान नहीं होती। एक बार आप बैठ के बताइए ना अपन थोड़ा सा सीटिंग पोजीशन इसकी देख लेते हैं।
बिल्कुल।
तो ये देखिए गाइस मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेट भी नहीं बैठना है और बहुत ज़्यादा आप झुके हुए भी नहीं रहेंगे इसमें। तो एक परफेक्ट सीटिंग पोजीशन आपको इसमें मिल जाती है।
इसमें सबसे अच्छा मैं आपको बताता हूँ, वैसे सब तो अच्छा है इसमें, पर इसकी लाइट में जो आगे की बताता हूँ आपको ये ये बहुत अच्छी है।
हाँ। जी। अच्छा ये डे टाइम रनिंग जो लाइट है, ये काफ़ी खूबसूरत है और मैं भी इसको है ना लेना भूल गया था वीडियो में।
जी।
मुझे भी सबसे ज़्यादा अगर अट्रैक्टिव कुछ इसमें लगता है ना, क्योंकि अभी दिन का टाइम हो रहा है, शाम का टाइम है, और ये दिन में भी काफ़ी अच्छी ग्लो करती हुई दिखती है। मतलब एक बहुत सेक्सी सा लुक देती है ये फ्रंट से, ये देखिए आप। और जैसा कि राम भाई ने बोला कि सबसे अच्छा राम भाई को इस गाड़ी में यही लगता है, और वाकई में गाड़ी में सबसे अच्छी चीज़ यही है। और राम भाई, इसमें आपको डिस्क दोनों में मिल जाते हैं?
नहीं, इसमें एक फ्रंट ही मिलता है।
फ्रंट फ्रंट में डिस्क और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलते होंगे।
ड्रम हाँ।
तो ब्रेकिंग में कोई दिक्कत आती है? जैसे आप आप बता रहे हैं कि आप सौ तक चलाते हैं तो ब्रेक ब्रेक लगाते तो ऐसे एक साइड तो नहीं जाती, कहीं स्लिप तो नहीं करती?
कोई दिक्कत नहीं। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं जाती।
अच्छे डिस्क है मतलब कोई दिक्कत नहीं आती ब्रेकिंग में।
अच्छे डिस्क, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा। अच्छा राम भाई, एक बात और मेन जो मैंने इस गाड़ी के बारे में नोटिस करी है, इसका जो स्टैंड है उसमें सेंसर मिलता है है ना?
सेंसर है।
मतलब वो जो सिस्टम आता है, जब स्टैंड अगर आपका आ, खुला है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, लेकिन इसमें बड़ा अजीब तरीके का सिस्टम दिया है।
हाँ। स्टार्ट नहीं होगी गाड़ी। जी।
मतलब जो आप स्टैंड मैं समझाता हूँ, जैसे कि स्टैंड लगा हुआ है तो अभी अगर गाड़ी न्यूट्रल होगी तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, है ना?
जी, बिल्कुल। स्टार्ट हो जाएगी गाड़ी।
लेकिन गाड़ी सिर्फ गियर में होगी तब स्टार्ट नहीं होगी, मतलब क्लच दबा के भी स्टार्ट नहीं होगी।
गियर में नहीं होगी गियर में आप।
तो ये कहीं ना कहीं उनको ऐसा देना था ना भाई कि अगर स्टैंड पूरा खुला है तो चाहे न्यूट्रल हो चाहे कुछ भी हो, स्टार्ट नहीं होना चाहिए थी।
तो हाँ स्टार्ट नहीं होना।
लेकिन ये थोड़ा अजीब सिस्टम है, एक बार में हाँ ये अलग दिया है तो कहीं ना कहीं अजीब दिया है, अलग नहीं है।
ये अलग दिया है ये ये अलग दिया है, अलग दिया है। जी।
एक बार जैसे अपन करके दिखा देते हैं, फॉर सपोज भाई ये देखिए अभी स्टैंड इसका लगा हुआ है, ये मैंने स्विच ऑन करा, न्यूट्रल है ना अभी, हाँ
जी जी। न्यूट्रल है। हाँ न्यूट्रल है।
ये देखिए ये स्टार्ट हो गई, न्यूट्रल है ये। अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने हाँ गियर शिफ्ट करिए, ये गियर लगा दिया, ये ऑन करा है तो ऐसे ऑन नहीं हो रही। अब आप क्लच दबाइए, ये देखिए, क्लच दबाने के बाद भी ऑन नहीं हो रही। अच्छा सिस्टम है, लेकिन भाई पूरा कंप्लीट देते हैं ना फिर उसे, और फिर वापस उसी की तरफ नज़र जा रही है। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं, और अब दिन में इतने अच्छे लग रहे हैं तो फिर रात में तो इसकी बात ही अलग होगी। तो राम भाई, आ, ऐसा कुछ और अलग हटके नेगेटिव पॉइंट कुछ आपको इसमें लगा?
नहीं लगा वो।
नहीं लगा। अच्छा, सर्विस कितने में कराते हैं आप?
ये अभी मैंने इसको सात जब से लिया है ना सात सौ पे करवाई है।
सात सौ किलोमीटर?
हाँ।
हर सात सौ किलोमीटर पर करा रहे?
नहीं करवानी है। अभी जैसे छः छः हज़ार पे करवानी है सात सौ पे।
अब छः हज़ार पे करवानी है।
फ़र्स्ट टाइम ली थी जब सात सौ पे थी इसकी।
अच्छा, अब छः हज़ार पे।
अब छः हज़ार पे डायरेक्ट। छः हज़ार।
तो अभी फ्री सर्विस चल रही है?
हाँ फ्री है अभी।
हाँ, तो अभी पैसा लग ही नहीं रहा होगा आपका, लेबर चार्ज भी नहीं लग रहा है।
नहीं लग रहा हाँ।
अच्छा, अभी कोई ऐसी कोई मेजर दिक्कत आपको इसमें आई नहीं है। अच्छा, दूसरी एक चीज़, एक लास्ट चीज़ और पूछ लेता हूँ मैं आपसे।
जी।
अब जैसे ग्राउंड क्लियरेंस तो अच्छी है, इसकी नीचे अच्छा स्पेस मिल जाता है। अब मैं सब लोगों से पूछता ही हूँ ये बात, अब जैसे इसमें भी है प्लास्टिक का दे रखा है यहाँ पे। अब जैसे मान लीजिए कोई ब्रेकर ब्रेकर आता है बड़ा, या फिर आप दचके में चलाते हैं, गाँव में गाड़ी चलती है, तो कहीं ना कहीं टकराता तो नहीं है वो,
जी जी। नहीं टकराता नहीं है पर देख के चलाना पड़ता है।
उसको ध्यान रखना पड़ता है उसका, क्योंकि वो प्लास्टिक का ज़रा में
ध्यान रखना पड़ता है। वो क्या है वो क्या नीचे अड़ जाती है थोड़ी।
कभी कभी अड़ जाती है
कभी अड़ जाती है दचके में जैसे अपन कच्चे में नहीं ले जा सकते ज़्यादा।
ज़्यादा कच्चे में। हाँ तो भाई इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ज़्यादा कच्चे में ले गए ना आप, क्योंकि ये थोड़ा सा शार्प भी है आगे से, मतलब नीचे झुका हुआ है, ये देखिए, तो दिक्कत आ सकती है आपको इसमें।
नहीं। और स्टैंड पे भी ये जैसे स्टैंड दे रखी ये ज़्यादा नीचे है इसकी तो ये ज़्यादा प्रॉब्लम देती है।
जी, स्टैंड भी कहीं ना कहीं आपका टकराता है।
टकराता है ये ये मेन देखना पड़ता है इसका ध्यान रखना पड़ता है।
अच्छा, इसका ध्यान रखना पड़ता है चलाते वक्त। अच्छा अच्छा। और एक और बात राम भाई, कि <laughs> ये जो इसमें घोड़ा दिया हुआ है, तो वाकई में इस घोड़े की तरह भागती है ये?
जी। जी। हाँ बिल्कुल भागती है।
<laughs> बिल्कुल भागती है। जी जी
मैं आपको इसकी एक चीज़ और बताना भूल गया हूँ जो ये सेल्फ है ये बहुत साइलेंट है इसका।
जी। मतलब साइलेंट सेल्फ आता है इसमें बिल्कुल, मतलब गाड़ी स्टार्ट करते तो पता नहीं चलता है।
साइलेंट है बहुत ही। सा, हाँ साइलेंट है ये। हाँ ये।
शायद न्यूट्रल करेंगे आप तो।
न्यूट्रल हो।
जी जी। मतलब ये आपने स्टार्ट कर दिया, उसके बाद स्टार्ट हो गई, उसके बाद पता चल रहा है कि स्टार्ट हुई है।
हाँ।
यार एक बार मैं, मैं करके देखता हूँ। ये देखिए भाई, ये गाड़ी ऑन करी और ये जस्ट ये देखिए, मतलब पुश करके छोड़ दिया, ऐसा लगा ही नहीं कि स्टार्ट हो गई। मतलब अच्छी चीज़ है ये, काफ़ी साइलेंट है इसका सेल्फ, है ना। हाँ तो राम भाई, कुल मिला के बात यह है कि आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिव इसमें कुछ लगता नहीं है, जैसा आपने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करके दी है।
हाँ वो।
और बाकी जो मुझे लगा वो मैंने बता दिया है, मतलब उसमें आपको बुरा तो नहीं लगा मैंने कुछ बोला था, है ना, क्योंकि जो था मैंने वर्किंग करी थी उस हिसाब से मैंने बताया है, और बाकी आपको सब पॉजिटिव लगा, अभी तक आपको कोई दिक्कत आई नहीं है।
हाँ वो आपने बिल्कुल नहीं लगा बिल्कुल नहीं लगा। जी बिल्कुल। जी कोई दिक्कत नहीं आई।
चलिए राम भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे टाइम देने के लिए और अपना कीमती वक्त मुझे देने के लिए। तो गाइस ये था इसका ओवरऑल ownership review. पाँच महीने छः महीने हो गए राम भाई ने यूज़ करते करते, कोई प्रॉब्लम उनको आए नहीं है, और प्लस पॉइंट ज़्यादातर हैं, माइनस जो था मैंने आपको बता दिया। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ताकि ऐसी अमेजिंग इन्फॉर्मेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। Thank you so much guys for watching the video.